असलाम लीकूम वेल्कम बैक टू मैं यूट्यूब चैनल कैसे हैं आप सब उमीद करती हूं आफ तब खारियास नहीं होंगे क्यों ना आज मैंने सूल चाहिए कि आप लोगों के लिए कुछ ट्रीशनल लेकर आया जाए तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं आलू पालक की रेसिपी जटबट बनेगी और बहुत चल्दी तयार हो चाहिए कि चलते हैं उसके रेसिपी की तरह लिक इन अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते चाहे और साथ लेके बाल आकन को जरूर प्रेस करते जाहें तक अगर चोटी प्यास में तो आप दो ले सकते हैं और कर नॉर्मल है तो एक ले ले लें प्यास का इलका सा कलर चेंज होने तरक हम इसको फ्राइ करेंगे उसके बाद यहां मैंने लिए 1.5 किलो पालक एक किलो और आधा किलो उसको मैंने कट कर लिया है और अच्छी तरह से व पालक एक करने के बाद मैंने लिये हैं एक किलो आलू आलू को मैंने क्यूप्स में कट कर लिया है यहां मैंने टीन टिमाटर लिये थे उनको काट लिया है पन टेबिल स्पून चिली पॉडर एक किया है मैंने नमक आप अपने साफ से रखेगा मैंने नमक कम रखा है क्योंक अच्छी तरह मिक्स करेंगे आई फ्लेम पर हमें बनाना है क्योंकि पालक पानी चोड़ती है उसी में जल जाएंगे टिमाटर और पालक के पानी में तीन सच पाच मुन तग हम इसको पकाएंगे यह देखें पाच मन बाद यह पालक जो है सॉफ्ट हो गई है और टिमाटर भी गल गए है बगर अब इसमें पानी बाकी है उसमें हम यहाँ पर एड़ करेंगे मेथी यहरी मेथी है बहुत जादा फाइदेमान होती है तो मैंने एक पाउकी करीब मेथी आड़ करिए और एक पड़ी सोई की एड़ करिए तीन से चार मैने हरी मिर्श एड़ करिए बीच में से कट कर दिया था अच्छी तरह मिक्स करेंगे 10-15 मिंट के लिए हाई फ्लेम पर हम इसको छोड़ देंगे कवर करके 10-15 मिंट बात ये देखें अभी हलका हलका सा पानी रह गया है इसमें तो यहाँ मैंने एक चमचा कुसूरी मेथी आड़ करिए हलके सा मैंने इसको मिक्स किया और पाच मिंट के लिए बिलकुल लो फ्ल हो गया है और हमारी आलू पालक बिलकुल रैडी हो गई है सो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो पसे नहीं हो तो अपने फ्रेंड फैमली में शेयर करना मत भूलिएगा मुझे इंस्ट्राग्राम पे भी फॉलो की जोएगा इंस्ट्राग्राम का लिंक मेरे डिस्क्र हुआ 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 है